Example 1 देखिए, consider the number 4 raised to the n where n is a natural number, check whether there is any value of n for which 4 raised to the power n ends with the digit 0. हमें ये बताना है कि जो ये number है, कि n की किसी value के लिए, जो natural number से है, क्या इसकी unit digit 0 हो सकती है? आप समझो, हम यहाँ 4 की power 1 लें, तो ये आएगा 4, 4 की power 2 लें, तो ये आएगा 16, 4 की power 3 लें, तो ये आएगा आपका 64. आप ऐसे चेक करोगे इसे, तो ऐसे तो आप इसे चेक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि natural numbers infinite है. आप एक key concept को समझें, कि अगर आपको unit digit 1 0 चाहिए, 1 0, तो वहाँ पर 2 और 5 का 1 pair होना चाहिए, और अगर आपको 2 0s चाहिए last में, तो वहाँ 2 और 5 के, आपको कम से कम 2 factors चाहिए, उसके prime factorization में, और अगर आपको 3 0s चाहिए, तो उसमें 3 pairs होने चाहिए, 2 और 5 के. अब आप करें, 4 की power n, इसका prime factorization होगा, 2 into 2n, यानि 2 की power n into 2 की power n type का है. यहाँ कहीं भी आपको 5 दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, मतलब यहाँ 2 और 5 का pair नहीं बनेगा, और 2 और 5 का pair नहीं बनेगा, तो 0 भी last में नहीं आएगा. दोनों का pair complete होना चाहिए, आप लिखोगे, 4 prime factorization of 4 raised to the power n, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, 2 की power n का square, यानि कि यहाँ पे आजाएगा, इसका complete का square, तो यह 2 की power 2n आजाएगा. is 2 की power 2n, it has 2 as its factor, but it do not have 5 as its prime factor, so it cannot end with the unit digit 0. तो यह कभी भी unit digit 0 के साथ end नहीं हो सकता, अगर किसी भी number को आपका unit digit 0 के साथ end होना है, तो वहाँ पर उसके factors 2 की power m into 5 की power n type के होने चाहिए, जहाँ पर m और n जो हैं, वो natural numbers हैं.